चात्र और अनुसासन अनुसासन का अर्थ होता है अच्छे आजरन अनुसासन से ही देश महान होता है अनुसासन ही नवैक्ती, चावल में कंकर के समान होता है अनुसासन तो सब के लिए जरूरी है लेकिन चात्र जीवन में इसका अलग महतपुनास्तान है जे चातर में अनुसासन नहीं होती है वह चातर कंकड के समान होता है एक अच्छे चातर के पैचान होती है कि वह अनुसासन की पालन करे अनुसासन का पालन करने वाला छात्र ही अपने तता अपने देश का नाम रवसन कर पाते हैं ऐसे छात्रों की सभी तारिप करते हैं जो अनुसासन को भली भाती समझता है गुरु के सामने गुरु वक्ति एक आदस छात्र की पहचान है हमें हर हाल में अनुसासन का पालन करना चाहिए और हम इस बात को छात्र जीवन में अच्छे तरह से समझ लेते हैं आज दुनिया में जितने भी व्यक्ति माहान होए है सबी ने अनुसासन का पालन किया जीवन के हर एक छेदर में अनुसासन का अपना महतपून अस्तान है चाहे खेल का मैदान हो, स्कूल हो, घर हो, युद हो, चाहे राजनितिक हो इत्यादी, हर जग़ अनुसासन ज़रूरी है अगर कोई अनुसासन को नहीं मानता है तो ऐसे चात्रों को स्कूल से बाहर निकाल दिया जाता है खेल के मैदान में अनुसासन को नहीं मानते है तो मैदान से बाहर कर दिया जाता है नौकरी करने वाला अनुसासन को नहीं मानते है तो उसे भी नौकरी से बाहर कर दिया जाता है इसे कहते हैं अनुसासन अनुसासन मानेंगे तो दुनिया हमें सलाम करेंगे और ता अनुसासन सबके लिए आवस्य के चात्रों को इसकी मात्व को समझना चाहिए और अनुसासन से अपयक्षित होना चाहिए कोई भी राष्ट या देज प्लवित रख्की कर सकेंगे जवगा के लोग अनुसासन को समझेंगे